नमस्कार मैं हूँ शुब्रा आए नॉस्टिल्जिक होते हैं उन कहानियों को जानते हैं जो जानना जरूरी है कुछ लोग महज इंसान नहीं बलकि तारीख होते हैं वो कुछ ऐसा कर जाते हैं जिसके बाद से सब कुछ एक जैसा नहीं रहता बदल जाता है ऐसी एक थी अफगानिस्तान की मीना किश्वर कमाल अपनी छोटी से जिंदगी में मीना ने एक बड़ी लकीर खींची वो लकीर कौन सी थी ये जानने के लिए चलते हैं 1987 में साल 1977 कभी पैरिस ओफ सेंट्रल एशिया कहा जाने वाला काबुल इस वक्त एक नाजुक दोर से गुजर रहा था दो साल बाद ही सोव्यत रूस अफगानिस्तान पर कबजा जमाने वाला था ऐसे में एक 20 साल की लड़की ने अफगानिस्तान की महिलाओं के लिए एक नई रोशन रह दिखाई उसी के दिखाई रास्ते पर चलकर अफगानिस्तान की महिलाओं ने अगले 30 सालों के लिए अंधेरे वक्त का सामना किया ये लड़की थी मीना किश्वर कमाल मीना ने इसी साल Revolutionary Association of the Women of Afghanistan बनाई थी फेमिनिस्ट महिलाओं का एक छोटा सा Gorilla Group जिसका मकसद ही था बे आवाज महिलाओं को आवाज देला रावा की ये मोहिम अभी तक जारी है अफगानिस्तान को लेकर आमतोर पर जो तस्वीरे सामने आती हैं वो कुछ इस तरह की हैं तालिबान के चंगूल में फसा अफगानिस्तान बंद और पिछड़ा अफगानिस्तान महिलाओं को लेकर बर-बर सोच रखने वाला तालिबान लेकिन अफगानिस्तान हमेशा से ऐसा नहीं था 1933 से लेकर 1973 तक का दौर एक प्रोग्रिसिव दौर था जब महिलाओं को उनकी हक देने का काम किया गया बादशाह मोहमद जहीर शाह ने ऐसे कई कदम उठाए भी थे यही वो वक्त था जब मीना बड़ी हो रही थी मीना जो काबुल के ऐसे परिवार से तालुक रखती थी जो राजघराने का करीबी रहा था घर में पढ़ाई लिखाई का महौल था और ऐसे में मीना और उसके नौ भाई बहनों को पढ़ने लिखने के मौके मिले जो कि उस वक्त के अफगानिस्तान के लिए बड़ी बात थी माता पिता ये जान गए थे कि मीना दूसरे बच्चों से अलग थी जसुम्र में उसके बहन भाई सुकसविधाओं के बीच एक बेफिक्र जिंदगी जी रहे थे उसी वक्त मीना जिंदगी के बड़े सवालों से जूच रही थी वो घर में काम करने वाले लोगों को देखकर अक्सर माता-पिता से सवाल किया करती थी वो पूछती थी कि घरों में काम करने वाले लोगों को वो हक हासल क्यों नहीं है जो घरवालों को मिले हुए है नन्ही सी मीना ने अफगानिस्तान की महलाओं के शोशन की कहानी को खुद से जोड़ना शुरू कर दिया था उस एतिहास में खासी रूची थी और जब क्लास में आजादी और समानता के हक के बारे में पढ़ाया जाता था तो वो इन सब के बारे में सोचती और देश के हालाद के बारे में फिक्र करती थी मीना के जिंदगी को लेकर एक किताब लिखी गई है मीना, Heroine of Afghanistan किताब के लेखक Melody Armachild जो एक private detective रही है और अपनी जिंदगी में उन्होंने कई murder industry सुलजाई भी है किताब में कहा गया है कि graduation के बाद मीना वकालत पढ़ना चाहती थी जिससे कि वो महिलाओं के लिए मुकदमे कोट में लड़ सके लेकिन तब तक देश का उदारवादी माहौल एक गम बदल चुका था जहीर शाह को उनके कजन मुहम्मद दाउद ने गदी से हटा दिया था और चरमपन्थी धीरे धीरे हावी हो रहे थे 1976 तक जब मीना ने युनिवर्सिटी में दाखिला लिया तब तक महिलाओं पर चरमपन्थी हमले होने शुरू हो गए थे जैसे अगर किसी महिला ने शौर्ट स्कर्ट पहनी है तो उसके खुले पैरों पर तेज़ा फेंक दिया जाता था लेकिन मीना इस कटरपन्थ को चुनोती देने वाली थी यही वो वक्त था जब अफगानिस्तान की पांच महिलाओं ने रावा बनाई रावा की काम करने का एजिंडा 60 के दश्चकी पश्चिमी देशों की फेमिनिस्ट जैसा था गुरिल्ला चाप मीना सिर्फ एक फेमिनिस्ट थिंकर नहीं थी हालागे नब्बे का दश्चक आते आते रावा की भूमिका बदल गई महिलाओं की पढ़ाई और सेहत पर काम करने वाले इस ग्रूप ने तालिबान से सीधी लड़ाई मोल ली इन्होंने कई अंडरकवर ओपरेशन किये और दिखाया कि किस तरह महिलाओं के साथ तालिबान बर-बर वेभार करता है समाज में नई लखीर खीच रही मीना ने अपनी नीजे जिंदगी में भी नई लखीर खीची अफगानी समाज में 13 साल की लड़कियों की शादी कर दी जाती है ऐसे में थोड़ी बड़ी होने पर मीना पर भी ये दबाउट डाला जाने लगा घर वालों ने उसे दूर के कजिन और लेफ्टिस सोच वाले डॉक्टर फैज अहमत से मिलवाया मीना ने फैज के सामने अपनी कुछ शर्ते रखी जैसे उसका पती कभी दूसरा निकाह नहीं करेगा शादी के बाद भी वो पढ़ाई जारी रखेगी और उसका पती राजनीतिक सोच में दखल नहीं देगा फैज क्योंकि खुद खुली सोच के थे तो वो इन शर्तों को मान गए और मीना और फैज की शादी हो गई इन दोनों के तीन बच्चे भी हुए हालाकि वैचारिक मतभेद की वजह से कुछ साल बाद दोनों अलग हो गए एक बार की बात है मीना को लेबर पेन होना शुरू हुआ डर था कि कठपुतली सरकार अस्पताल जाने पर मीना को भी अरेश्ट कर सकती है ऐसे में मीना डिलिवरी के लिए कुछ मिनट पहले ही अस्पताल पहुँची और डिलिवरी के बाद फॉरन वापस भी आ गई इस दोरान उसने अपने दुधमोहे बच्चे को एक रिष्टदार के पास छोड़ दिया था धीरे धीरे अफगानिस्तान में हालात बहुत खराब हो गए मुजाहिदीनों ने सोवियत शासन को उखार फेंका था रावा और दूसरी प्रगतिश्रील संस्थाएं सरकार के निशाने पर आ गई थी फैस पहले से ही पाकिस्तान में थे और अब मीना को भी पाकिस्तान जाना पड़ा रावा का बेस अब इसलामबाद में था 1987 में एक दिन क्वेटा में मीना की हत्या कर दी गई कहा गया कि KGB की अफगान शाखा ने हत्या करवाई थी जिस वक्त मीना की हत्या की गई उस वक्त वो सिर्फ 31 साल की थी दरसल मीना वो पहली शक्स थी जो चरमपंथ के उन खत्रों को भी देख पा रही थी जो तालिबान की शक्ल में सामने आया था उसने 1981 में ही इस तरह की चेतावनी अमेरिका और पूरी दुन्या को दे दी थी इसी साल पैरिस में एक इंटरनाशनल कॉन्फरेंस में मीना ने कटरपंथ को लेकर खोल कर बात की थी इसी दौरान एक टीवी इंटरव्यू में भी मीना ने कहा था कि अमेरिका मुजाहिदीन संस्थाओं को फंट कर रहा है रावा के सदस्ये आज भी मीना को बहुत प्यार से याद करते हैं मीना के बारे में कहा जाता है कि वो दिल से बहुत खुबसूरत थी अगर उनका कोई साथी बीमार होता था तो वो कटरपंथियों की नजरों से बच कर उस सदस्य के घर जाती थी उनके सेवा करती थी, कई भार तो वो पुरुष के भेश में बाहर निकलती थी मीना एक कवित्री भी थी, वो दिल की भावनाएं बहुत अच्छे से कागस पर उतारती थी दरसल मीना एक शक्स नहोकर एक इनकलाब है जो जिन्दगी की तरह निभाई गई एक जिन्दगी है जो इनकलाब की तरह जी गई मीना के ही शब्दों में अगर कहें तो ये मीना ही है जो कहती है ए मेरे देश के लोगों, ए भाई, अब मैं वो नहीं जो हुआ करती थी मैं वो औरत हूँ, जो जाग उठी है, मुझे अपनी राह मिल गई है ऐसे ही एक नॉस्टेल्जिक कहानी के साथ हम फिर से हाजर होंगे तब तक के लिए दीजिए अचासत